व्हाब कोई में आप लेकर आते हैं, सिम्षक इसका टॉक का you music नियुक्ता पूरा है, आपको बैंगना के लिक आतरी कुरें ये हूं कि क्यूंसी इच्छा पूरी होने वाली है, या आपकी कौन सी wish है, आतरी पूरी होने वाली है, तो क्यों से नियुक्ता है नियुक्त पूर minded होकर सुननी है और सभी zodiac science के लिए है और सभी age group के लोगों के लिए है तो चाहें आपका कोई भी zodiac sign हो या कोई भी age हो कोई भी आपकी उम्र है यह reading आपसे resonate कर सकते हैं और यह reading अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं या आपसे तभी resonate करेगा अगर आप ड्रीम टारो चानल पर पहली बार आए हैं और आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी यह सब्सक्राइब करें ड्रीम टारो चानल को और बन जाएं ड्रीम टारो फामिली का हिस्सा क्योंकि मैं ऐसे ही डिफरेंट टॉपिक्स पर रीडिंग लेकर आती रहती हूं रीडिंग्स के दोरान इंट्यूटिव मेसेज़स चानल मेसेज़स और चानल सॉंग्स प्रवाइड करती हूं जो मैं नहीं चाहती कि आप मिस कर पाएं इसलिए सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी मैं कोई रीडिंग लेकर आँ सबसे पहले उसके हैं कि आपकी कौन सी विश्पूरी होने वाली है ओके प्रोड़ी कि कौन सी विश्पूरी होने वाली है Тाथ preço विश्पूरी होने वाली है 맛이 okay emotions are running high prosperity lies ahead okay we have this card don't let your past hold you back okay clarify be cut a dream suppression stress yes yeah we have these cards i hope these cards are visible to you i hope you are looking at cards how would you be good to hear your back what's your heart's joy this is the first thing i feel like if some person was very cold and very rude and very attitude if you had a partner और था यह कुई Ex-Person थे यह जिनका वेट कर रहे थे तो काफी अगर वो ऐसा Act कर रहे थे यह सब रहे थे कि वह बहुत अंदर जो feelings हैं यह express करें, show करें, तो मुझे लग रहा है कि अब वो समय आ गया है, यह अपने भीतर की, अपने अंदर की feelings को और नहीं चुपाएंगे, show करना, धीरे, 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 show करना, आपको अपनी feelings start कर देंगे, Yes, अगला ही message viewers, मुझे यहाँ पर यह मिल रहा है, prosperity lies ahead, तो यह उन लोगों के लिए है कि अगर आप कुछ career में कुछ कर रहे थे, आप काफी मेहनत कर रहे थे, काफी struggle कर रहे थे, काफी time से, काफी hard work कर रहे थे, किसी एक चीज को, किसी एक field को, काफी समय दे चुके थे अपना लेकिन results का wait कर रहे थे, तो results मिलने वाले हैं और बहुत ही अच्छी results मिलने वाले हैं, इसमें आपको कही न कहीं बहुत prosperity मिलेगी, यानि कि abundance बहुत आ रही है आपकी तरफ, financially आप लोग independent हो जाएंगी, या कहीं से कोई financial support आ रहा है, कहीं से कोई financial help आ रही है, वोके अगर आ financial abundance आपकी तरफ आती हुई लग रही है, गुरूत बहुत हो रही है यहां पर, ठीक है, तो यहां पर काफी कुछ, यूनो, prosperity आपकी लाइफ में आने वाली है, और अगर आप वेट कर रहे थे, तो भी आने वाली है, अगर यह आपकी इच्छा थी, यूनो, अगर आपको एक पैसे उधार भी दिये थे, तो लॉट कर आने वाले हैं, इन्वेस्ट किया था, तो फाइदा होने वाला है, मुझे ऐसा लग रहा है, या अगर आप कोई financial support चाहते थे, तो वो भी आपको मिल जाएगा, कोई job वगर आप ढूंड रहे थे, तो आपको ऐसी job मिलेगी, कुछ कुछ ऐसा होगा, जो काफी beneficial होगा आपके लिए, या अगर आप business कर रहे थे, तो उसमें आपको बहुत फायदा होगा, बहुत फायदा, यह नो, ऐसा नहीं होगा, कि अनो, suddenly आपकी life रातरत बदल जाएगी, लेकिन, आप इस चीज़ को accept कर पाएंगे, realize कर पाएंगे, कि ह मुझे फायदा हो रहा है, पहले नहीं हो रहा था, तो यह आपकी इच्छा पूरी हो सकती है, financial wishes हैं अगर आपकी कुछ, यह पूरी हो सकती है, मुझे लग रहा है, हो सकता है, कुछ लोग सोना खरीच सकते हैं, या कोई गाड़ी खरीच सकते हैं, ऐसा भी हो सकता है, या अ और्चन आ सकती है यह अपने पास्ट में अभी भी होई हुए हैं यानि आप अपने पास्ट के बारे में चाहिए वह की हुई गलत कई हैं या पास्ट में कोई person है पास्ट का कोई चिंता है तो कही न कहीं आपकी एनरजी नेगेटिव हो जाएगी और यहाँ पर पहला ही मेसेज मैंने आपको दे दिया है कि एनरजी आपकी नेगेटिव नहीं होनी चाहिए पॉजिटिव में पॉजिटिव में ही स्टेबल रहनी चाहिए नेगेटिव में स्विच नहीं करन यहां पर अगला काड़ स्ट्रेस का भी है तो विवस जो भी चीज मुझे लग रहा है वर्क का बहुत लूड था वर्क लोड बहुड था या स्टडी का बहुत लूड था या अगर आप फैमिली में हैं तो फैमिली काफी प्रेशर डाल रहे थी या काफी लूड था ऐसा घार्रक इंप लूड दूड था मुझे लूड रहा है और आप काफी टाइम से प्रेय कर रहे हैं या आपकी इंच्छा थी कि मैं इन चीज़ों से फ्री हो जाओं या उन चीजों से फी हो जाओं यह चिंताए मेरी खत्म होजाएं तो यहांपर मुझे साफ साफ दिख रहा आपका stress खतम होने वाला है, मुझे 7, 10 और 6 आप लोगों के लिए numbers दिख रहे हैं, लखी numbers हो सकते हैं, या आपके life में important numbers हो सकते हैं, मैं नहीं जानती हैं, इसे important हैं इन numbers आपकी life में, लेकिन relevant हो सकते हैं, आपकी life में, जैसे है 7, 10 और 6, ये numbers हैं, तो आपकी life से stress जाने वाल हैं, इस चीज़ को पहले ही accept कर लीज़ें कि यहां मेरी life से stress चला गया, जिस भी चीज़ से मुझे free होना था, मैं हो रही हूं, इस चीज़ को manifest कीज़ें, इस चीज़ को बार बार दोहराएं कि मैं free हो चुकी हूं, या मैं free हो चुका हूं सारे tensions से, इस बात को repeat कीज़ें, दिल में, अपने दिमाग में, अगेन यहां suppression की बात आ रही है, तो कोई अगर आपको प्रेशराइस कर रहा था, या control कर रहा था, आपकी इच्छाओं को, आपके decisions को कोई influence कर रहा था, कोई चाहता था कि वो जो बोले आप वो करें, वो जो कहें आप वो सुने, और अपनी को आप दबा दे, आपका जो दिल करता है, आप वो नहीं कर पाते थे, करियर में भी, लव लाइफ में भी, कुछ भी हो, कुछ चाहें, ड्रेस क्यों ना करेंनी हो, किसी और की सुनने पड़ती थी, तो यहां पर मझे ऐसा लग रहा है, कि किसी भी फिल्ड में, चाहें, वर होती हो दिख रही है, यह, रिस्ट्रिक्शन हर जाएंगी आपके लाइफ से, साथ ही साथ विवर्स आपके कौन सी चप पूरी होने वाली है, देखे, अगर आपको सपने में आपके परसन देख रहे हैं, लाइक किसी के साथ अगर आप रियूनियन चाहते हो, किसी के साथ रियूनाइट होना चाहते हो, और अगर आपको सपनों में ड्रीम्स में ऐसे साइन दिख रहे हैं, कि आप उनसे मिल रहे हो, उनसे बाते कर रहे हो, तो आप इस बात को as a sign मानिए, कि यूनियन बहुत करीब है, यूनियन इस वेरी नियर, बहुत ही जल्द आप एक दूस्त कि कही न कहीं आपके जो ड्रीम्स थे, वो अभी पूरे तो नहीं होंगे, लेकिन अब ड्रीम्स की तरफ, आपके ड्रीम्स की तरफ, आपका जुकाफ जादा हो जाएगा, आपके जो गूल्स हैं लाइफ के, आपके जो ड्रीम्स हैं, उनको फॉलो करने पर आप ज्यादा तो यह बत शर्श तो इस मैं जबहिए गाइचाहु तो एक लोगों लिए लोगों की लाइफ में आप लोगों की तरफसे आपके यह शुर कि तरफ से आपके लिए guidance लेती हूँ एक card लेंगे हम सिरफ okay just one card देखते हैं कि एश्वर आपको क्या कहना चाहते हैं कोई divine message है आपके लिए ठीक है देखते हैं कि एश्वर आपको क्या कहना चाहते है spirit please guide us इस तरह से प्लीज काइड इस ओकी ये काड़ अनफोल्ड हुआ है ओ माइ गौड कृष्ण जी का काड़ है श्री कृष्ण का काड़ आया है विवर्स आपके लिए तभी मेरी इंट्यूशन मुझे गाइड कर रही थी मेरी इंट्यूशन के मुझे आपके लिए कोई डिवाइन मैसेज लेना चाहिए तो श्री कृष्ण का काड़ है और मैसेज है डिवोशन मैंने कहा आप अपने ड्रीम्स अपने गूल्स की तरफ पैशिनिटली मूव करेंगे यानि कि जो चीज़े आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं जो चीज़े आपकी प्रियॉरिटी है चाहें वो कुछ भी हो ओके फिर चाहें कुछ भी आपकी प्रियॉरिटी है आप उसकी तरफ पैशिनिटली मूव करेंगे पैशिन डेडिकेशन यहाँ पर भवान कृष्ण आपको संदेश देना चाहते है तो वीवर्स यहाँ पर आपकी इंट्यूशन आपकी ड्रीम्स मेंने कहान आपके ड्रीम्स में साइन मिल रहे होंगे कुछ आपको दिख रहा होगा जिसका मतलब आपकी रियल लाइफ से है तो यहाँ पर भवान कृष्ण आपसे कहना चाहते है आप स्पिरिच्वल गाइडेंस को आपको जो गाइडेंस मिल रही है चाहे रीडिंग्स के थ्रू मिल रही है चाहे आपको आपकी इंट्यूशन गाइड कर रही है spiritual guidance पर trust करो trust your spiritual guidance and आगे लिखा है your commitment has been recognized I'm sorry for this background noise viewers I know it's irritating your commitment your commitment has been recognized याने की viewers आप जिस चीज के लिए committed थे जिस चीज के लिए काफी time से hard work कर रहे थे या जिस चीज को ही काफी time से manifest कर रहे थे सिर्फ एक चीज के लिए prayer कर रहे थे सिर्फ एक चीज के लिए hard work कर रहे थे सिर्फ वो एक ही आपकी इच्छाती आने की बार-बार आपकी change नहीं हो रहे हैं थे कि एक पल ऐसा कि प्रभू मेरा इनसे reunion करवा दो या फिर एक पल आपने बोला कि नहीं नहीं मुझे परसन नहीं चाहिए मुझे move on करना है प्रभू मेरी help करो तो ऐसा नहीं अगर आप किसी एक चीज के लिए dedicated थे passionate थे किसी एक चीज के लिए आप committed थे तो फिर चाहें वो कोई work place हो कोई job हो कोई career field हो या आपकी family हो या कोई family issue हो या कोई person हो को romantic partner हो जिस भी issue और जिस भी topic के लिए आप you know काफी committed हो वो आपकी priority है तो यहाँ पर वो इच्छाहें आपकी सुने गई हैं आपकी इच्छाहें recognize की गई हैं आपकी wishes को सुना गया है ऐसा नहीं है कि आपकी इच्छाहें आपकी wishes जो हैं जो आप पर यह कर रहे हूँ वो व्यर्थ हो रहा है नहीं ऐसा नहीं है अगला message है आगे जो लिखा है you are loved unconditionally तो भवान कृष्ण कह रहे हैं कि वो आपको unconditionally प्यार करते हैं उनकी blessings हमेशा आपके साथ हैं वो कभी आपको अकेला नहीं छोड़ रहे हैं हमेशा प्रोटेक्टेड है तो वीवर्थ हमने श्री कृष्ण का संदेश लिया आपके लिए I think काफी गाइड़ था वैसे में ये कार्ट पिक नहीं करने वाली थी मुझे मेरी इंट्यूशन ने गाइड़ किया वीवर्स तो I hope this reading में आपको थोड़ा बहुत है गाइड़ किया है अगर इस reading में आपको एक परसेंट भी गाइड़ किया है तो प्लीज बचे कमेंट करके बताइएगा आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत प्रीशेस है वीडियो को लाइक करना ना भूले सब्सक्राइब करें ड्रीम टारो चैनल को और बंचाइड ड्रीम टारो चामली का हिस्सा क्योंकि मैं ऐसे ही डिफरेंट टॉपिक्स पर रीडिंग लेकर आती है इस ड्रीम टारो snë अगर आप मझें आडला करना चाहते है तो कर सकते हैं मेरा इस्टाग्राम है अगया अगली ड्रीडिंग में अगली रीडिंग में अगली टब तक कि लिए अगला आप और आमREE